है आपका UMA NEWS में और मैं हूं आपके साथ Sweta kumari। जैसा कि हम जानते हैं कि बिहार पंचायत चुनाव हो रहा है, तो आज हम हैं जो अरवल जिला करपी में अ, पहले भी मुखिया रह चुकी हैं और अभी भी मतलब प्रेजेंट मुखिया हैं वो, उनके घर पे। आइए बात करते हैं उनके हस्बैंड से, वो अपना परिचय आपको खुद देंगे। स्वागत है सर आपका हमारे चैनल में।
धन्यवाद। अरवल जिला करपी ब्लॉक का ये ग्राम पंचायत खजुरी है और जहाँ बैठे हुए हैं इस गांव का नाम करवा हंकार है। तो जो यहाँ के मुखिया ललिता देवी अभी प्रेजेंट में हैं, वह यहाँ के पाँच वर्ष पूरा करने के पहले ग्राम पंचायत रोहाई से भी मुखिया रही हैं। यहाँ उनका दोबारा है और इस बार तीस तारीख से जो नामिनेशन होने वाला है उसमें उनका ये तीसरा नामिनेशन होगा और उसके बाद तीसरा चुनाव होगा।
मतलब इस बार ललिता देवी जो हैं वो तीसरी बार इसके लिए चुनाव लड़ेंगी।
हाँ, तीसरी बार लड़ेंगे।
चलिए ये बताइए अ, मतलब इस बार की रणनीति क्या होगी?
कोई रणनीति नहीं। जब पहला बार चुनाव कोई आदमी लड़ता है तो एक रणनीति होता है और जनता के बीच में जाकर के विकास करने की बात होती है। यहाँ जो भी विकास संभव था, होना था, विकास हुआ है। और सबसे बड़ी बात यह है कि अरवल जिला के सबसे दलित बहुल वाला यह पंचायत है। यहाँ काफ़ी पिछड़े हुए लोग थे। इससे पहले कोई कभी जो मुखिया बना वो जनता के समन्वय बना करके नहीं चलते थे, लेकिन इस पाँच वर्ष के कार्यकाल में जनता के समन्वय और सहयोग से काफ़ी विकास का कार्य हुआ है। चाहे वो प्रधानमंत्री आवास का मामला हो, नली गली का मामला हो, नल जल का मामला हो, विधवा पेंशन, वृद्धा पेंशन या लक्ष्मीबाई पेंशन, विकलांग पेंशन के मामला हो, बहुत से ऐसे लोग थे कि यहाँ शिक्षित थे, जिनकी योग्यता रखते थे, पात्रता रखते थे, पर उनको कोई सहयोग करने वाला नहीं था कि जिससे कि उनका सरकार की योजनाओं का लाभ मिल पाए। तो इस बार यहाँ सब लोग को अधिक से अधिक लाभ मिला है।
रही बात और सारी सरकार की बहुत सारी योजनाएँ हैं तो जितने भी योजनाएँ हैं वह सब जो है सरकार के तरफ से जो योजनाएँ चला चलाई जाती है कल्याणकारी योजना तो अधिक से अधिक लोग को यहाँ लाभ मिला है। और वह ललिता जी के पूर्व के पाँच वर्ष अनुभव का नतीजा है कि यहाँ भी जो आई मुखिया बन के, मुखिया में उम्मीदवार बनी और जनता ने सहयोग और समर्थन देके जिताया तो अपनी पुरानी अनुभव के आधार पर यहाँ के लोगों के अधिक से अधिक सहयोग करके यहाँ सरकार की सभी योजनाओं को अधिक से अधिक लोगों को लाभ दिलाने का काम किया है।
मतलब वो मुख्य तौर पे जनता की सारी परेशानियों को उन्होंने देखा है, समझा है, मतलब कि एक तरह से वो जनता की आवाज़ बन के सामने आई।
हाँ आई है, जनता लोग बोल रहा है। हमको लगता है कि यहाँ तीस तारीख से नामिनेशन है, तीस से छः के बीच में नामिनेशन होगा। हमको जैसा कि उम्मीद है कि लगता है कि जनता के बीच में बहुत बढ़िया इनको रिस्पांस मिलेगा और यहाँ बहुत अधिक मतों से इनका पुनः समर्थन होगा और इनका विजय भी होगा। यही मेरा अभी तक अपना सोच है और पंचायत के लोगों का जो बोलचाल है उस हिसाब से मुझे लगता है।
नहीं मतलब जैसे कि उन्होंने काम किया है तो लोग तो जानेंगे ही, तो काम से भी पता चलता ही है, जिन्होंने काम किया है उन्हें तो जीतना ही है। जैसे कि वो खुद एक महिला कैंडिडेट हैं, तो उन्होंने महिलाओं के लिए क्या-क्या काम करा है खास तौर पे अभी तक?
देखिए, सरकार की योजना जो चलती है तो स्पेशली कोई हिगरा करके नहीं चलता है कि ये योजना महिला लोग के लिए है। जैसे विधवा पेंशन तो सिर्फ महिला के लिए है, लेकिन वृद्धा पेंशन में महिला पुरुष दोनों हैं।
हाँ, हाँ। हम्म।
इसी तरह से बहुत से लोग राशन कार्ड से वंचित थे, गरीब थे, पात्रता रखते हैं, लेकिन राशन कार्ड उनका नहीं बना हुआ था। इसका मुख्य वजह था कि वह माने अशिक्षित थे, उनको जानकारी नहीं था कि हम कहाँ अपना आवेदन दें, किस प्रकार से ऑनलाइन करें। तो इसमें जो है वो अधिक से अधिक लोगों को संपर्क स्थापित करके जो योजना का लाभ लेने से वंचित थे उनको लाभ दिलाने का काम किया है, चाहे जिस तरह से हो। तो पूरे तरीके से।
मतलब अपना पूरे तरीके से उनको सपोर्ट किया है।
और एक महिला होने के नाते महिलाओं के बीच में बैठते हैं तो उनका दुख दर्द को सुनते हैं, उनकी समस्या को सुनते हैं। स्वाभाविक है कि जब महिला कोई प्रतिनिधि होती है तो महिला जाति के लोग उनके साथ ज्यादा से ज्यादा लोग संपर्क स्थापित करते हैं और महिलाओं का एक अलग जमात होता है, उसमें इन्होंने पुरुष वर्ग को भी इग्नोर नहीं किया, सारा काम किया और महिलाओं के बीच में इन्होंने अपना अच्छा प्रेम और व्यवहार बनाने का काम किया है।
चलिए, आम तौर पे जैसे कि महिलाएँ होती हैं उनका कोई ना कोई मार्गदर्शन आम तौर पे करते हैं। आपको क्या मतलब इनके जो ललिता देवी जी का कार्यकाल था उसमें आपको मार्गदर्शन मतलब करना पड़ा इनका बताना पड़ा कैसे करना है या फिर जैसे आपने बताया कि वो पूर्व में भी रह चुकी थी तो बस उन्होंने अपने ही अनुभव पे सारी चीज़ें की हैं।
देखिए 2001 में हम मुखिया बने थे। जब महिला सीट हुआ तो ललिता जी चुनाव लड़ी। तो पहला बार तो थोड़ा उनको हमको ज़्यादा सहयोग करना पड़ा, क्योंकि कार्य किसी भी कार्य को करने के लिए एक अनुभव की ज़रूरत पड़ता है। तो पहला बार में हमने उनको काफ़ी सहयोग किया और उस सहयोग के आधार पर उन्होंने काम किया। उनका वह भी पाँच वर्ष का कार्यकाल बहुत बढ़िया रहा और वह पाँच वर्ष में वो काफ़ी अनुभवी हो गई। उनके पास हर योजना की जानकारी हो गई। पढ़ी लिखी भी है, पढ़ी लिखी होने के चलते सरकार की जो भी योजनाएँ चलती हैं नेट पर या गूगल पर खोल करके या चिट्ठी पत्री मुखिया के पास आता है, उसको पढ़ लिख करके समझ करके खूब बढ़िया से उन्होंने अध्ययन किया और उसका लाभ दिलाने का काम किया है अधिक से अधिक लोगों को।
बहुत अच्छे से जैसे आपने कहा कि इस बार कोई रणनीति नहीं रहेगी तो मतलब इस बार प्रचार प्रसार भी कोई नहीं करना है?
देखिए, सरकार का जो गाइडलाइन है हाँ। उसको अक्षरशः पालन किया जाएगा और हम समझते हैं कि इस पंचायत के मुखिया जो ललिता जी हैं, एकदम सरकार के निर्देश का, कानून का जो भी है वो पालन करेंगी और पालन करते हुए प्रचार प्रसार तो होगा ही। क्योंकि हमारा सिंबल जो मिलेगा, ललिता जी को जो सिंबल मिलेगा, लोग कैसे जानेंगे? तो सिंबल मिलने के बाद तो उनको तक पहुंचाना है कि हमारा ये सिंबल है, तो ये प्रचार होगा, लेकिन सरकार के गाइडलाइन का पालन करते हुए प्रचार प्रसार होगा।
किस तरीके से करने का सोचा है इस बार?
पंचायत का चुनाव है, कोई विधानसभा और लोकसभा नहीं है।
नहीं मतलब वो तो नहीं कहा कि
तरीका तो यही है कि 10-20 महिला उठेगी और हाथ में जो भी अपना चुनाव चिन्ह होगा जाएँगे। घर घर में महिला है, इनको घर में कहीं कोई जाने में दिक्कत नहीं है और सब जगह जा करके अपना चुनाव चिन्ह के बारे में बताएँगे कि हमारा ये चुनाव चिन्ह है, हमारा ये चुनाव चिन्ह मिला है, इस पर आप लोग अगर हमको चाहते हैं तो बटन दबा करके इस बार ईवीएम से चुनाव होना है, हमको चुनाव जिताने का काम कीजिए। तरीका तो यही होगा। बाकी बहुत हम समझते हैं कि हाई फाई का यहाँ कोई मामला नहीं है कि गाड़ी हो तो फोर व्हीलर हो तो ये टू व्हीलर हो, ऐसा कोई मामला नहीं है। क्योंकि पंचायत का गांव है, बगल का गांव है, जहाँ ही रहती हैं वहाँ गांव है। दस बीस महिलाओं के झुंड में अपना जाएंगे, एक दिन में एक वो गांव प्रचार करके चले आएगी। और प्रचार करना क्या है, सिंबल देना है। प्रचार तो इनका पब्लिक करेगी कि पाँच बरस में इन्होंने क्या किया है।
क्या किया नहीं किया।
पाँच बरस में जो किया है इसका प्रचार पब्लिक करे। जो लाभान्वित लोग हुए हैं।
जो इससे फ़ायदा उठाए हैं या जो फ़ायदा उठाने वाले हैं, जिनको योजनाओं का लाभ मिलने वाले हैं, प्रचार तो वो लोग करेंगे।
आपको क्या लगता है मतलब पिछले बार भी उन्होंने वो जीती हैं तो आपको क्या लगता है इस बार भी लोगों का समर्थन रहेगा उनके साथ?
हमको तो लगता है कि इस पंचायत में जितना भी वोट पोल होगा, उसमें अस्सी प्रतिशत इनके तरफ़ लोगों का रुझान है और अस्सी प्रतिशत में ये अकेले रहेंगे, बाकी में कोई और रहेगा।
ज़्यादा।
क्योंकि पिछला बार जो है, यहाँ से उन्नीस कैंडिडेट का नाम आया था और नामिनेशन किए थे। इस बार तो कोई चुनाव लड़ने के लिए बहुत कम उम्मीदवार को सुन रहे हैं। सब लोग कहते हैं कि अरे भाई ललिता जी इतना बढ़िया काम किए हैं कि उनको काम को समर्थन मिलेगा और सहयोग मिलेगा, इसलिए हम लोग चुनाव क्यों लड़ें?
हाँ मतलब पहले से पता है कि जीत तो उनका है तो कदम पहले ही पीछे ले लिया।
उनको सपोर्ट होना चाहिए। हाँ।
मतलब ललिता जी का छवि इतना अच्छा है कि लोग पहले से बना हुआ है कि जीतना तो इन्हीं को है, क्यों उनसे टकराना?
टकराने के बात नहीं है, टकराना क्या कुश्ती यहाँ नहीं है, दंगल नहीं है, टकराना तो पब्लिक का है।
मतलब हाँ।
चुनाव में सवाल है कि सब लोगों को स्वतंत्रता है चुनाव लड़ने की और अधिकार है, तो लड़ सकते हैं। अभी तो नॉमिनेशन नहीं हुआ है, लेकिन हमको लगता है कि शायद एक दो आदमी कोई नॉमिनेशन कर दें, लेकिन नॉमिनेशन भी करेंगे तो कोई अंतर नहीं हमको लगता है कि पड़ेगा, फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि यहाँ के जनता हमको लगता है कि इनके कार्य से संतुष्ट हैं और मन बना चुके हैं, इसमें कहीं कोई दिक्कत नहीं है।
कोई फर्क नहीं।
काफ़ी मतों से ये चुनाव जीतेंगे, इनको कहीं से कोई चुनाव जीतने में दिक्कत नहीं है, क्योंकि इसके पहले जो यहाँ मुखिया रहे थे, कभी इस तरह के कोई मुखिया नहीं बने जो पब्लिक के बीच में बैठे, पब्लिक के बात को सुने, उनकी समस्या को निदान करे, और निदान नहीं कभी किया था। तो ये पहला ऐसा जो है, ये जो त्रिस्तरीय पंचायत अथी हुआ बीस बरस में ही पहला ऐसा मुखिया है कि जो जनता के बीच में बैठे हैं, उनकी समस्या को निदान किए हैं। सब लोग चाहते हैं कि हम पुनः इन्हीं को दें, क्योंकि पब्लिक को क्या चाहिए, उसको सरकार की योजनाओं का लाभ चाहिए, उसको मान सम्मान और प्रतिष्ठा चाहिए। दरवाजे पर जाएं तो उनके साथ बैठ करके खूब बढ़िया से बातचीत हो तो बातचीत होता है, उनको जहाँ जरूरत जो हुआ उस काम से सहयोग मिला, सरकार की योजनाओं का लाभ मिल गया, गली नली सब लोग को बन गया, पेंशन बन गया, यहाँ प्रधानमंत्री आवास से सब लोगों को लाभ मिल गया। प्रधानमंत्री आवास में भी यह ऐसा पंचायत है कि इस जिला में सबसे अधिक यहाँ प्रधानमंत्री आवास का लाभ मिला है। मनरेगा के तहत, मनरेगा एक योजना है, मनरेगा के तहत यहाँ के अधिक से अधिक लोगों को रोजगार मिला है, अधिक से अधिक लोगों को रोजगार मिला है। और खास करके कोरोना काल में जो प्रवासी मजदूर थे उनको ललिता जी को हमने देखा कि कोरोना काल में भी घूम घूम करके व्यक्तिगत तो सहयोग करने का काम किया ही।
और उसमें इन्होंने रोजगार देने का काम किया प्रवासी मजदूरों को, और अस्थायी जो इस पंचायत के वासी थे, मजदूर थे, सब लोगों को काफी रोजगार देने का काम किए, जीविकोपार्जन का साधन उपलब्ध कराने का काम किए। तो पब्लिक को और चाहिए क्या?
हाँ। ऐसा आपको लगता है कि ये ललिता जी के कार्यकाल में मतलब पाँच साल में कुछ काम अधूरे रह गए हों जो उनको अगले बार जब ये चुनाव जीतती हैं तो करना हो?
देखिए, जिंदगी में हम यह मानते हैं कि कभी कोई कार्य पूरा नहीं होता है।
नहीं होता है।
अगर यह कोई कहे कि पाँच वर्षों में हम पंचायत की सारी समस्याओं का निदान कर दिए हैं, तो ऐसा कहीं नहीं होता है, ये मेरा मानना है। तो कुछ न कुछ का क्या अभी बहुत सारा कार्य है।
सबसे पहला कौन सा काम करने वाली हैं जीतते के साथ पहले सालों में?
देखिए, जीतने के बाद में सरकार की जो जितना भी तय है और सरकार की योजनाएं जो है और गाइडलाइन है, पंचायत प्रतिनिधि का काम है धरातल पर उतारना।
जीतना तो तय है उनका।
जो उसका वाजिब हकदार है उसको तक उस योजना का लाभ पहुंचाना। फर्स्ट प्राथमिकता इनका क्या होगा, जो कोई योजना के लाभ लेने से वंचित है उसको उस योजना का लाभ दिलाना। ऐसे इनके पास है क्या? सारी राशि तो सरकार उपलब्ध कराती है और एक गाइडलाइन देती है कि नल जल करना है, अभी रोशनी का व्यवस्था करना, जिसको स्ट्रीट लाइट के नाम से जानते हैं। सरकार का सात निश्चय टू में घोषणा है, चिट्ठी पत्र भी आ गई है, ललिता जी के देखरेख में सर्वे भी हुआ है। पंचायत के हर गांवों में प्रकाश की व्यवस्था करना, रोशनी का व्यवस्था करना स्ट्रीट लाइट के माध्यम से। हमको लगता है कि चुनाव के कुछ ही महीनों बाद स्ट्रीट लाइट में काम लग जाएगा। कहीं नली गली का काम अभी बचा हुआ है तो वो अभी हो जाएगा, चूंकि आचार संहिता लग गया है।
तो वो भी।
अभी जो है पंद्रहवीं बीत का नौ लाख रुपया तीन दिन पहले आया है, लेकिन अब नए योजना का तो कोई ले नहीं सकते हैं। यह नौ लाख रुपया का काम तो तब होगा जब आचार संहिता समाप्त होगा। तो आचार संहिता समाप्त तब होगा जब चुनाव हो जाएगा और मुखिया के पुनः आपको शपथ ग्रहण होगा, तो ये सब काम होगा।
चलिए, आपसे बात करके हमें बहुत सारी जानकारी मिली, आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमें बताने के लिए। मैं कहना चाहूँगी हमारी जनता से कि जो हमारी ललिता देवी जी हैं, जैसे कि इन्होंने बताया कि इनका छवि जो है वो इतना ही मतलब कह लीजिए बहुत कह सकते हैं आप विकराल है, या फिर कह लीजिए लोगों के बीच बहुत अच्छी एक छवि बनी हुई है, जिसके कारण वो बहुत सारे जो कैंडिडेट हैं ना, अपना नाम ले ही नहीं रहे, मतलब नॉमिनेट नहीं कराना चाहते हैं, क्योंकि उनको पता है कि उन्हें ही जीतना है, क्योंकि उन्होंने काम बहुत अच्छा किया है। तो यही कहेंगे कि काम बोलता है और लोग वोट देते हैं काम पे। जो मुखिया काम करेंगे वो जीतेंगे, और उन्होंने काम किया है तो आगे भी एक पाँच साल का पीरियड उन्होंने गुजारा है और अगला भी उन्हीं का होगा। और इन्होंने तो कहा भी है कि 80 प्रतिशत जो वोटर्स हैं उनके साथ हैं। देखते हैं मतदान के बाद होता क्या है। ललिता जी मुखिया के रूप में हमारे सामने आती हैं तो उनका स्वागत उसी तरीके से किया जाएगा जिस तरीके से आज वो मुखिया है और उनका सम्मान है। देखते रहिए UMA NEWS. मैं Sweta kumari, धन्यवाद।